इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे Bhagalpur Sahibganj मालदा रेलखंड पर एक ऐसा हादसा हुआ है जहां पर कि 100 फीट तक प्लेटफॉर्म धंस गया। जानेंगे इस वीडियो अपडेट में पूरी जानकारी के बारे में और ट्रेन के परिचालन को लेकर क्या अपडेट जारी की गई है इसके भी बारे में बात करेंगे। इस वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। दरअसल भागलपुर में पिछले तीन से चार दिनों से लगातार हो रही बारिश के कारण Bhagalpur Sahibganj रेलखंड पर Ekchari रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म संख्या दो धंस गया। एडीआरएम ने कहा कि मिट्टी के चार से पाँच फीट नीचे धसान होने के कारण यह समस्या खड़ी हुई है। ट्रेन के संचालन को अभी फिलहाल इस रेलवे स्टेशन के रास्ते किया तो जा रहा है, लेकिन पैसेंजरों का इस प्लेटफॉर्म पर दबाव कम हो इसलिए कई ट्रेनों का स्टॉपेज यहां से फिलहाल हटा दिया गया है। ट्रैक बिल्कुल ठीक है और इसी दौरान दुरुस्तीकरण का काम शुरू कर दिया गया है और इस रास्ते से ट्रेनों का संचालन दोबारा से यहां पर स्टॉपेज के साथ साथ अन्य सुविधाएं पैसेंजरों को देखने को मिलेगी। दरअसल यह घटना Bhagalpur Sahibganj रेलखंड पर Ekchari रेलवे स्टेशन से निकलकर आ रही है, जहां पर कि 100 फीट से अधिक धंसने की वजह से इस प्लेटफॉर्म पर ट्रेनों का स्टॉपेज फिलहाल रोका गया है। इसके कारण इस रेलखंड पर ट्रेनों के परिचालन पर आंशिक असर पड़ा है। Ekchari रेलवे स्टेशन के पास कौशन पर ट्रेन गुजर रही है। मालदा रेलखंड की ओर से इस प्लेटफॉर्म को दोबारा से ठीक किया जा रहा है और जो आने वाले अगले दो दिन में पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। रिटर्निंग वाल और इसके बीच की गैप लगभग तीन फीट धंस गई थी, जिसका असर प्लेटफॉर्म संख्या दो पर पड़ा और यह समस्या शुक्रवार की शाम से खड़ी हो गई थी और देर रात के बाद प्लेटफॉर्म 100 फीट से ज़्यादा धंस गया। स्थानीय रेल के अधिकारी बताते हैं कि इसकी जानकारी तुरंत रेलखंड को दी गई, जिसके बाद मामले की जांच करते हुए फिलहाल प्लेटफॉर्म के दुरुस्तीकरण का काम शुरू कर दिया गया है। आने वाले नए लेटेस्ट वीडियो अपडेट में बात करेंगे अन्य ट्रेनों के जानकारी के बारे में। फिलहाल यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं और इस वीडियो को शेयर करें नई ट्रेनों के लेटेस्ट अपडेट के लिए।